दोस्तों, अक्सर मेरे स्टूडेंट मुझे सवाल पूछते हैं कि गवर्नमेंट जॉब के लिए हमें कौन सा computer course करना चाहिए या फिर कौन सा ऐसा Certificate है जो गवर्नमेंट जॉब के लिए वैलिड है। तो मैं आपको बताऊँ दोस्तों, ट्रिपल सी Course आपको करना चाहिए और ट्रिपल सी का Certificate गवर्नमेंट जॉब के लिए वैलिड है। बाकी कोई Certificate यहाँ पे वैलिड नहीं रहता है। जो ऑफलाइन इंस्टीट्यूट होते हैं ट्रिपल सी के कुछ रजिस्टर ऑफलाइन इंस्टीट्यूट होते हैं, वहाँ पे ही ये Course होता है। ऑनलाइन ट्रिपल सी Course अभी तक अवेलेबल नहीं है। अच्छा, तो ट्रिपल सी में क्या-क्या पढ़ाया जाता है ये मैं आपको बताने वाला हूँ आज के वीडियो में, क्योंकि ट्रिपल सी में libre office करके एक सॉफ्टवेयर है जो कि Microsoft Office का अल्टरनेटिव सॉफ्टवेयर है। अगर आपके कंप्यूटर में Microsoft Office नहीं चल रहा है, आपके पास Microsoft Office का लाइसेंस की नहीं है, डोंट वरी, libre office ये एक फ्री और अल्टरनेटिव सॉफ्टवेयर है जो आप Microsoft Office की जगह यूज कर सकते हैं। यानी कि Microsoft Office की जगह आप libreoffice में वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट यूज कर सकते हैं और इनके ही सवाल आपको ट्रिपल सी में पूछे जाते हैं। तो आइए इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि ट्रिपल सी में libre office से रिलेटेड क्या-क्या सवाल आ सकते हैं। एक ओवरव्यू मैं आपको देने वाला हूं। libre office फ्री में आपके कंप्यूटर में डाउनलोड और इंस्टॉल कैसे करना है ये भी मैं आपको बताने वाला हूं। तो आगे चलकर अगर आप गवर्नमेंट एग्जाम देना चाहते हैं ट्रिपल सी, तो आपको पहले से आइडिया हो जाएगा कि भाई ये सॉफ्टवेयर के सवाल हमें ये पूछे जाने वाले, या फिर अभी आपका एग्जाम है तो आपके लिए ये वीडियो बहुत ही फायदेमंद होने वाला है। या फिर आपके कंप्यूटर में MS-Office नहीं चल रहा है तो आप libreoffice इंस्टॉल करके उससे भी इस्तेमाल कर सकते हैं Microsoft Office की जगह। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो तो वीडियो एंड तक देखिए। मैं सतीश, कंप्लीट Technology चैनल में आप सबका स्वागत करता हूं। लेट्स बिगिन। तो आइए दोस्तों, सबसे पहले तो हम ये जान लेते हैं कि भाई libre office हमारे कंप्यूटर में हम कैसे डाउनलोड और इंस्टॉल करेंगे। इसके लिए आपको गूगल पे सर्च करना है libre office, जो कि मैंने यहाँ पे सर्च किया है। सर्च करते ही नीचे आपको libre office की वेबसाइट मिलेगी, libre office dot O R G, दिखाई दे रहा है, डॉट कॉम नहीं, डॉट ओ आर जी, ये वाली वेबसाइट है। क्लिक कीजिए। जैसे आप क्लिक करोगे आप इस पेज पे आओगे। इसमें आपको एक ऑप्शन मिल रहा है डाउनलोड। ओके, यहाँ पे आपको मैं फोकस करके भी दिखा रहा हूँ। डाउनलोड ऑप्शंस पे क्लिक कीजिए यहाँ पे इस मेनू में, और डाउनलोड libre office ये वाले ऑप्शंस पे क्लिक कीजिए। आपके सामने ये पेज ओपन हो रहा है जिसमें आपको मिल रहा है libre office का नया वर्जन। जो भी वर्जन है यहाँ पे नया वर्जन ही आएगा, राइट, इस वेबसाइट पे। और फिर आपको यहाँ पे डाउनलोड बटन पे क्लिक करना है, लेकिन एक मिनट रुकिए, यहाँ पे ऑपरेटिंग सिस्टम भी आपको सिलेक्ट करना है। मतलब क्या कि आप कौन सा कंप्यूटर यूज़ करें, आप लिनक्स वाला ओएस यूज़ कर रहे हो, आप मैक ओएस यूज़ कर रहे हो, यानी कि एप्पल का कंप्यूटर, या फिर मैकबुक यूज़ कर रहे हो, तो ये मैक ओएस डाउनलोड कर सकते हैं, या विंडोज़ का है तो ये दोनों में से एक डाउनलोड कर सकते हैं। लेकिन इन दोनों में मेरा वाला जो है 64 बीट है। तो आप जानना चाहते हैं कि आपका कौन सा है, विंडोज़ 64 बीट है या 34 बीट है, 32 बीट है, <laughs> ओके 34 नहीं। सो उसके लिए मैं क्या करूँगा, मैं आपको दिखा देता हूँ कि कैसे जानना है। आपको आपके डेस्कटॉप पे आना है, दिस पीसी जो आइकॉन रहता है यहाँ पे आपको पता चलेगा। दिस पीसी पे राइट क्लिक कीजिए और यहाँ पे प्रॉपर्टीज़ एक ऑप्शन मिल जाता है। दिस पीसी पे राइट क्लिक करने के बाद प्रॉपर्टीज़ में आइए। प्रॉपर्टीज़ में आपके सामने बहुत सारे स्पेसिफिकेशन ओपन होंगे इस सिस्टम के बारे में। मैंने कुछ स्पेसिफिकेशन यहाँ पे ब्लर रखे क्योंकि वो कॉन्फिडेंशियल है, लेकिन एक स्पेसिफिकेशन जो आपको यहाँ पे मैं दिखा रहा हूँ, सिस्टम 64 बिट ऑपरेटिंग सिस्टम है ये, राइट। और आप भी ऐसा चेक कर सकते हैं। विंडोज़ 7 अगर आपका है तो आप माई कंप्यूटर पर राइट क्लिक करके प्रॉपर्टीज़ में जाएंगे। विंडोज़ 10 में दिस पीसी में राइट क्लिक करके प्रॉपर्टीज़ में चेक कीजिए। और ये स्पेसिफिकेशंस यहाँ पे मैंने बता दिए। फिलहाल हम libre office के वेबसाइट पे वापस जाते हैं और यहाँ पे हम इसे डाउनलोड कर लेते हैं। चलिए, ये यहाँ पे डाउनलोड हो रहा है। ये 330 एमबी का लगभग है, लगभग 330 एमबी, 332 दिखाई दे रहा है यहाँ पे। मैं इसे थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड कर देता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये libre office डाउनलोड हो चुका है कंप्लीट। अब मैं libre office पे क्लिक करूंगा। जैसे मैं क्लिक करूंगा यहाँ पे ये इंस्टॉलेशन सेटअप आ जाएगा। सिंपल सेटअप है, यहाँ पे बस आपको नेक्स्ट नेक्स्ट करना है। ये मैं मिनिमाइज कर देता हूँ थोड़ी देर के लिए। और यहाँ पे देखिए ये एक डायलॉग बॉक्स आ जाता है जिसमें आपको बस यहाँ पे नेक्स्ट नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है। नेक्स्ट बटन पे क्लिक कीजिए। Create shortcut on desktop of course करना है। और लोड libre office, ये जो libre office है ये ड्यूरिंग सिस्टम स्टार्टअप पे ही लोड होना चाहिए, नहीं, क्योंकि जैसे ही आप कंप्यूटर स्टार्ट करोगे ये लोड हो जाएगा अगर आप ये चेक रखते हो। तो फिलहाल नहीं, मैं नहीं करना चाहता हूँ, मैं मैन्युअली स्टार्ट करूँगा प्रोग्राम में से जब मुझे चाहिए। तो इंस्टॉल बटन पे क्लिक करूँगा और यहाँ पे कुछ पॉपअप आ गया तो मैं यस करूँगा। ये बहुत ही ईजिली इंस्टॉल हो जाएगा, लेकिन इसे इंस्टॉल करने के बाद आपको वो बोलेगा कि भाई close all the application and attempt restart. अगर आपका ये libre office प्रॉपरली चलना चाहिए ऐसा लगता है तो आप इसे क्या करो, तो close all the application and restart the system, ये आप सिलेक्ट कर सकते हैं। सभी एप्लीकेशन क्लोज करके रिस्टार्ट कीजिए। फिलहाल मैं रिस्टार्ट करके इसे दोबारा स्टार्ट करता हूँ। तो यहाँ पे मेरा सिस्टम रिस्टार्ट हो चुका है और मैं अभी आपको दिखाना चाहूँगा। यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा सर्च पे और libre office टाइप करूँगा। ऊपर दिखाई दे रहा है आपको libre office, ये मेरे प्रोग्राम्स में आ चुका है। सो libre office में कैल्सी आ रहा है, libre office में writer आ रहा है। कैल्सी का मतलब होता है एक्सेल, बेसिकली एक्सेल यहाँ पे कैल्सी नाम से जाना जाता है libre office के अंदर। और writer यानी कि वर्ड डॉक्यूमेंट, यहाँ पे याद रखो वर्ड डॉक्यूमेंट यानी कि writer. तो ये छोटी छोटी चीज़ें जो आपको यहाँ पे पहले से पता होनी चाहिए। और impress यानी कि पावर पॉइंट, याद रखिए impress यानी कि पावर पॉइंट, ये तीन चीज़ें, तीन एप्लीकेशन आपको याद रखना है। फिलहाल कैल्सी स्टार्ट करना है, writer स्टार्ट करना है, जो भी स्टार्ट करना है आप स्टार्ट कर सकते हैं। मैं स्टार्ट कर रहा हूँ यहाँ पे libre office directly, libre office पे क्लिक कर रहा हूँ, डायरेक्ट मैं libre office स्टार्ट कर रहा हूँ। मैंने कैल्सी स्टार्ट कर रहा हूँ ना मैं writer स्टार्ट कर रहा हूँ ना मैं impress प्रेजेंटेशन स्टार्ट कर रहा हूँ। तो मैंने स्टार्ट किया डायरेक्टली libre office. देखिए ध्यान से देखिए, मैंने स्टार्ट में गया, मैं लिब्रे टाइप किया मैंने, और libre office वाला जो सॉफ्टवेयर है ये मैंने स्टार्ट किया, libre office app, राइट। आप कैल्सी चाहिए तो कैल्सी स्टार्ट कर सकते हैं, इसमें से जो चाहिए वो स्टार्ट कर सकते हैं। अगर मैंने libre office स्टार्ट किया तो मुझे एक साथ सारे के सारे यहाँ पे उसके सॉफ्टवेयर मिल जाएंगे। जैसे आपको दिखाई दे रहा है ये है वर्ड, writer डॉक्यूमेंट मतलब वर्ड, कैल्सी स्प्रेडशीट मतलब एक्सेल, इम्प्रेस प्रेजेंटेशन आपको दिखाई दे रहा है, यहाँ पे आता है ये पावर पॉइंट, पावर पॉइंट इस तरह से है, और ड्रॉ ड्राइंग के लिए है, मैथ फॉर्मूलाज भी दिए और बेस डेटाबेस एक्सेस की तरह सॉफ्टवेयर है। तो ये छः सॉफ्टवेयर का पैकेज एक साथ आपको libre office में मिलता है। अब आपने डाउनलोड और इंस्टॉल कैसे करना है, रन कैसे करना है वो जान लिया। अब सबसे पहले मैं writer स्टार्ट करके दिखाता हूँ और writer के बारे में डिटेल्स बता देता हूँ। writer यानी कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड डॉक्यूमेंट की तरह एक डॉक्यूमेंट यहाँ पे ओपन हो जाता है और जिसमें आप माइक्रोसॉफ्ट वर्ड की तरह ही काम कर सकते हैं। जी हाँ, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड की तरह इसमें टेबल इंसर्ट कर सकते हैं, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड की तरह ही इसमें पेज सेटअप कर सकते हैं, फॉर्मेट दे सकते हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं। लेकिन यहाँ पे अगर आप नोटिस करोगे तो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में जो टैब्स होते हैं वैसे टैब यहाँ पे नहीं है। जैसे माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में मैं आपको दिखा देता हूँ, साइड बाय साइड स्टार्ट करता हूँ ताकि आप कंपेयर कर पाएंगे आगे चलकर अगर आप माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में भी काम करना चाहते हैं तो। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में इस तरह से टैब होते हैं, home, insert, design, layout, references, mailings and view, इस तरह से टैब होते हैं। और वही यहाँ पे मेनू में होते हैं, file menu, edit menu, view menu, insert menu, format menu, style menu, table menu, सारी चीज़ें वैसी ही है। अगर आपको माइक्रोसॉफ्ट वर्ड पहले से आता है तो you can easily operate this LibreOffice writer software, right, easily operate. तो करना क्या है, बस यहाँ पे आपको इन मेनूज को एक्सेस करना है, सारे मेनूज सिमिलर आपको मिल जाएंगे। अब कुछ इंपॉर्टेंट बातें libre office के बारे में जानते हैं जो कि ट्रिपल सी एग्जाम में आपको पूछे जा सकते हैं। जैसे कि आ, इसके अंदर जो फाइल बनती है उसका डिफ़ॉल्ट फाइल नेम क्या होता है। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में आएंगे आप तो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में डिफ़ॉल्ट फाइल नेम ऊपर दिखाई देता है डॉक्यूमेंट वन। क्या होता है? डॉक्यूमेंट वन, ये माइक्रोसॉफ्ट वर्ड है। और libre office में आप आएंगे तो यहाँ पे दिखाई दे रहा है आपको इसका जो डिफ़ॉल्ट फाइल नेम है वो अनटाइटल्ड वन, याद रखिए डिफ़ॉल्ट फाइल नेम। अच्छा, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड की फाइल जब आप सेव करते हो, यहाँ पे अब मैं सेव कर देता हूँ, सपोज मैं कंट्रोल एस या सेव बटन प्रेस कर देता हूँ, जो भी है, ये वर्ड डॉक्यूमेंट सेव हो जाता है। और इसका जो एक्सटेंशन रहता है वर्ड का, वर्ड का एक्सटेंशन रहता है यहाँ पे डॉट डी ओ सी एक्स, याद रखिए। मतलब इस फाइल को मैं सेव करता हूँ डेस्कटॉप पे, इसको मैंने नाम दिया माय डॉक्यूमेंट, ओके, और मैं इसको सेव कर रहा हूँ माइक्रोसॉफ्ट वर्ड को। अब मैं डेस्कटॉप पे जाके चेक करूंगा, जब मैं माय डॉक्यूमेंट डेस्कटॉप पे चेक करूंगा तो उसका एक्सटेंशन क्या रहेगा मैं दिखाता हूँ आपको। यहाँ पे माय डॉक्यूमेंट आपको दिख रहा है, इसके ऊपर राइट क्लिक करेंगे और प्रॉपर्टीज़ में जाएंगे। राइट क्लिक और प्रॉपर्टीज़ में जाकर यहाँ पे हम देखेंगे इसका एक्सटेंशन क्या है। एक्सटेंशन यहाँ पे दिखाई देता है आपको dot D O C X. Microsoft Word का जो एक्सटेंशन है वो डॉट डी ओ सी एक्स है। तो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड का एक्सटेंशन तो हमने समझ लिया। libre office में जब हम फाइल सेव करेंगे तो उसका एक्सटेंशन क्या आएगा, इसका एक्सटेंशन रहता है डॉट ओ डी टी, याद रखिए ओपन डॉक्यूमेंट टेक्स्ट फॉर्मेट, याद रखिए ओपन डॉक्यूमेंट टेक्स्ट। तो आप जब इस फाइल को सेव करोगे, कंट्रोल एस बटन प्रेस करना है सेव करने के लिए। सेव करते समय यहाँ पे आपको फाइल का नाम देना पड़ेगा माय न्यू फाइल, जो भी आपको नाम देना है वो आप दे सकते हैं। और डेस्कटॉप पे मैं इसको सेव कर रहा हूँ। सेव करने के बाद इस फाइल के ऊपर राइट क्लिक कीजिए और प्रॉपर्टीज़ में जाइए। डेस्कटॉप के ऊपर फाइल है, प्रॉपर्टीज़ में जाकर देख सकते हैं इसका एक्सटेंशन क्या है, डॉट ओ डी टी।
मतलब फ़ाइल फॉर्मेट जो होता है डॉट ओ फॉर्मेट, यानी कि डॉक्यूमेंटेशन का फ़ाइल है, writer का फ़ाइल है, तो आप समझ सकते हैं कि इसका एक्सटेंशन डॉट ओ है। ये इंपॉर्टेंट बात है जो ट्रिपल सी एग्जाम में पूछी जाती है अक्सर, इसीलिए मैं बता रहा हूँ, जो कि आपको पता होनी चाहिए। अच्छा, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में सेव एज के लिए क्या शॉर्टकट की होती है? सेव के लिए दोनों जगह पे कंट्रोल एस ही है। यहाँ पे मैं सेव एज करता हूँ तो उसके लिए मुझे एफ ट्वेल्व बटन प्रेस करना पड़ता है, एफ ट्वेल्व। लेकिन libre office में सेव एज के लिए होता है कंट्रोल शिफ्ट और एस। libre office में कंट्रोल शिफ्ट और एस सेव एज के लिए प्रेस किया जाता है। याद रखिए, ये एक शॉर्टकट कीज आपको पता होनी चाहिए। libre office क्लोज करने के लिए क्या शॉर्टकट की है? सेव करने के लिए मैंने बताया, लेकिन ये जो libre office का writer है इसे क्लोज करने के लिए कंट्रोल क्यू बटन आपको प्रेस करना है। कंट्रोल क्यू क्लोज हो गया। और माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में अगर आपको ये माइक्रोसॉफ्ट वर्ड क्लोज करना है तो उसके लिए आप प्रेस करते हो यहाँ पे अल्ट एफ फोर, पूरा सॉफ्टवेयर बंद करने के लिए अल्ट एफ फोर, और ये खाली डॉक्यूमेंट बंद करना है तो कंट्रोल डब्ल्यू। देखिए, और अल्ट एफ फोर प्रेस करेंगे तो ये हो जाएगा। और आप यहाँ पे अल्ट एफ फोर से एग्जिट कर सकते हैं, याद रखिए, मतलब ये पूरा सॉफ्टवेयर बंद हो जाएगा। तो आपको मैं libre office के अंदर writer के बारे में बता रहा हूँ, तो मैं libre office दोबारा स्टार्ट कर देता हूँ। हम writer पे दोबारा क्लिक कर देते हैं। यहाँ से जो भी सॉफ्टवेयर चाहिए आप एक्सेस कर सकते हैं, याद रखिए। ओके, libre office एप्लीकेशन के अंदर। उसके बाद इसका जूमिंग लेवल जो होता है माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के कंपेयर में ये थोड़ा सा ज़्यादा रहता है, क्योंकि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में जूमिंग लेवल रहता है फाइव हंड्रेड परसेंटेज। अगर मैं वर्ड में आ जाता हूँ, वर्ड मैंने बंद कर दिया है, वर्ड में दोबारा स्टार्ट कर देता हूँ, यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट वर्ड स्टार्ट कर दिया मैंने। ओके, वर्ड के अंदर यहाँ पे जूमिंग लेवल आपको डिफ़ॉल्ट जूमिंग लेवल मिलेगा हंड्रेड परसेंटेज वर्ड में, डिफ़ॉल्ट हंड्रेड, यहाँ पे मिनिमम टेन और maximum five hundred, right, minimum ten maximum five hundred. जो जूमिंग लेवल रहता है पेज का ये इतना रहता है, मिनिमम टेन मैक्सिमम फाइव हंड्रेड और डिफ़ॉल्ट हंड्रेड। तो ये मैंने आपको बताया, लेकिन libre office में मिनिमम जो रहता है वो ट्वेंटी रहता है। मैं यहाँ पे लाके दिखा रहा हूँ आपको, मैं ये प्रैक्टिकली करके भी दिखा रहा हूँ। पेज का जूमिंग लेवल मिनिमम ट्वेंटी, डिफ़ॉल्ट तो हंड्रेड ही रहेगा, डिफ़ॉल्ट मतलब पहले से रहेगा वो इस तरह से हंड्रेड ही रहेगा, और मैक्स जो रहेगा वो सिक्स हंड्रेड रहेगा, फाइव नाइन्टी नाइन आपको दिखाई दे रहा है, मैक्स सिक्स हंड्रेड यहाँ पे मैंने अभी बढ़ा दिया उसको। Okay, so maximum zooming level Word के अंदर फाइव हंड्रेड और libre office के अंदर six hundred percentage. Minimum zooming level Word के अंदर टेन परसेंटेज और libre office के अंदर ट्वेंटी परसेंटेज। ये एग्जाम्स के लिए क्वेश्चन ट्रिपल सी के पूछे जाते हैं, इसलिए मैं ये सारी बातें क्लियर कर रहा हूँ, क्योंकि libre office ज़्यादातर ट्रिपल सी के अंदर ही आता है, और वैसे भी ऑफिस में अगर आपको यूज़ करना है तो आप आसानी से यूज़ कर सकते हैं अगर आपको माइक्रोसॉफ्ट वर्ड आता है। और अगर आपका कहना है कि भाई इसके ऊपर एक सेपरेट सेपरेट tutorial बनाओ, इसके अंदर के ऑप्शंस कैसे यूज़ करने, तो definitely I will create that, don't worry. अगर आपका कहना है तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख देना, कमेंट करना ना भूलिए। अभी यहाँ पे टेबल अगर इंसर्ट करना है तो मुझे क्या प्रेस करना पड़ेगा? टेबल इंसर्ट करने के लिए यहाँ पे शॉर्टकट की होती है कंट्रोल F12 मैं कंट्रोल F12 प्रेस कर रहा हूँ, यहाँ पे आपको मिल रहा है टेबल का अलग अलग फॉर्मेट दिखाई दे रहा है। बहुत सारे फॉर्मेट आपको रेडीमेड डिज़ाइन के टेबल्स यहाँ पे इंसर्ट करने के लिए आपको मिल जाएंगे। आप यहाँ पे डिज़ाइन सिलेक्ट कर सकते हैं आपको जो चाहिए वो, और नहीं डिज़ाइन सिलेक्ट करोगे, नन करोगे तो यहाँ पे बस रोज़ और कॉलम ही इंसर्ट होंगे, आप कोई भी डिज़ाइन नहीं करोगे। पांच कॉलम, कितने रोज़ चाहिए, कितने रोज़, उतने रोज़ आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं, छः रोज़। और यहाँ पे इंसर्ट बटन पे क्लिक कीजिए, यहाँ पे देखिए टेबल आ चुका है। तो टेबल इंसर्ट करने के लिए कंट्रोल F12 ये शॉर्टकट की यहाँ पे याद रखना है आपको। तो ऐसी ढेर सारी चीज़ें हैं माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के कंपेयर में libre office में बहुत सारी चीज़ें आपको मिल जाती है, लेकिन कुछ चीज़ें चेंजेस है अलग अलग, जो कि मैंने एक आइडिया दे दिया। बेसिकली libre office इंस्टॉल करने के बाद आपके सामने किस तरह से writer आ जाएगा इसके बारे में मैंने आपको बताया। तो ये तो writer के बारे में हो गया। अब हम ज़रा कैल्सी के बारे में भी जान लेते हैं। अगर मैं यहाँ पे फाइल में जाता हूँ तो आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा क्लोज, जिससे क्या होगा, ये writer क्लोज होगा बस। और अगर मैं यहाँ पे एग्जिट करूँगा तो ये libre office पूरा का पूरा एग्जिट हो जाएगा। याद रखिए कंट्रोल क्यू से libre office पूरा का पूरा एग्जिट होगा। और मैं अगर यहाँ से क्लोज करता हूँ तो ये libre office का जो writer है वो क्लोज हो जाएगा और libre office वापस यहाँ पे आपको दिखाई देगा। ये वीडियो तो आगे चलते रहेगा दोस्तों, लेकिन अब तक का वीडियो पसंद आया तो एक रिक्वेस्ट करूंगा, आपको इस वीडियो को लाइक करना चाहिए, ये फ्री में होता है, लाइक ज़रूर कीजिए ताकि मुझे पता चलता है कि आपको इस तरह की वीडियो पसंद है। और साथ ही में मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अगर आप हमारे चैनल पे नए मेहमान हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन पे ज़रूर क्लिक कीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिले और ये वीडियो दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। और अगर आपको मेरा टीचिंग स्टाइल पसंद है और आप सीखना चाहते हैं मुझसे Microsoft Office घर बैठे बैठे या फिर computer courses घर बैठे बैठे, तो आप मेरी वेबसाइट को चेक कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दी है, अभी के अभी चेक कीजिए, वहाँ पे कुछ खास ऑफर हमेशा चालू रहते हैं। क्या पता आपके लिए कुछ खास ऑफर अभी चालू रहेगी, तो अभी के अभी जाकर वेबसाइट चेक कीजिए अगर आप इंटरेस्टेड हो मेरे कोर्सेज सीखने में। तो फिलहाल तो आगे के टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं ना, अभी कैल्सी स्टार्ट कर सकते हैं। तो चलिए कैल्सी के बारे में थोड़ी सी बातें जान लेते हैं। कैल्सी यानी कि एक्सेल, तो मैं साइड बाय साइड एक्सेल भी ओपन कर लेता हूँ ताकि आपको कंपेयर करके मैं बता पाऊँ। तो यहाँ पे ये है Microsoft Office का एक्सेल, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल, साइड में यहाँ पे है कैल्सी, राइट। अब मैं यहाँ पे पहले बताऊंगा कि भाई एक्सेल के अंदर जो फाइल होती है उसे हम बुक वन बोलते हैं, यानी डिफॉल्ट फाइल नेम उसका बुक वन होता है। और libre office के अंदर जो फाइल होती है कैल्सी के अंदर वो अनटाइटल्ड वन ही होती है, याद रखिए untitled one, default file name वही होता है। एक्सटेंशन एक्सेल का क्या होता है, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल का एक्सटेंशन होता है डॉट एक्सएलएसएक्स। एक्सटेंशन यानी कि इस फाइल को मैं सेव करूंगा, मैंने स्टार्टिंग में बताया, तो उसका एक्सटेंशन आ जाता है, प्रॉपर्टीज में जाकर आप चेक कर सकते हैं। मैं अभी इसमें इस तरह से बता देता हूँ, डॉट एक्सएलएसएक्स, एक्सेल की फाइल इस एक्सटेंशन से सेव होती है एक्सएलएसएक्स। और जो libre office है उसकी फाइल होती है डॉट ओडीएस, ओपन डॉक्यूमेंट स्प्रेडशीट, क्योंकि libre office की फ़ाइल को स्प्रेडशीट भी बोला जाता है, कैल्सी को याद रखिए स्प्रेडशीट। तो इसे dot O D S, O D S नाम से जाना जाता है, इसका extension dot O D S होता है, रिमेंबर। नेक्स्ट uh, मैं आपको बताऊंगा इसके अंदर फाइल सेव करने के लिए वैसे कंट्रोल एस वगैरह प्रेस कर सकते हैं आप, लेकिन सेव एज के लिए यहाँ पे क्या प्रेस कर सकते हैं। सेव एज के लिए आप यहाँ पे प्रेस कर सकते हैं कंट्रोल शिफ्ट एस। याद रखिए जो वर्ड के अंदर है वही सेव एज के लिए यहाँ पे आप इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पे फंक्शन एक्सेस करने के लिए क्या कर सकते हैं, मतलब यहाँ पे जो फंक्शंस रहते हैं ना फॉर्मूलाज वगैरह ये लेने के लिए, तो आप इसके लिए शॉर्टकट की प्रेस कर सकते हैं control F two. Control F two press करेंगे तो ये फंक्शन यहाँ पे आ जाएंगे। देखिए राइट, libreoffice में कंट्रोल एफ टू प्रेस करने से आपको सारे फंक्शन यहाँ पे मिल जाते हैं। आप यहाँ पे जो भी फंक्शन लेना चाहते हैं यहाँ पे सर्च भी कर सकते हैं सम, तो सम फंक्शन यहाँ पे मुझे चाहिए और मैं यहाँ पे ओके करूँगा, ये सम फंक्शन यहाँ पे आ जाएगा। ओके, तो इस तरह से फंक्शन आप यहाँ पे ले सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे टोटल फंक्शंस कितने रहते हैं, मतलब जैसे ये यहाँ पे मैं एक्सेस कर रहा हूँ कंट्रोल एफ टू से फंक्शन स्क्रीन, कंट्रोल एफ टू मैंने प्रेस किया और ये इतने ये सारे फंक्शन से ये टोटल कितने, ये 504 फंक्शंस रहते हैं, राइट। और एक्सेल में कितने रहते हैं, एक्सेल में 467 लगभग रहते हैं, जिसमें आपको अलग फॉर्मूलाज कितने मिलेंगे, 25 यूनिक फॉर्मूलाज यहाँ पे मिल जाते हैं। मतलब एक्सेल में रहते हैं 467 और यहाँ पे रहते हैं 504, लगभग 504 के आसपास है। और यूनिक कितने हैं, 25 यूनिक फार्मूलाज यहाँ पे आपको मिल जाते हैं इसके अंदर। मतलब ये जो libreoffice कैल्सी है उसमें 25 यूनिक फार्मूलाज यहाँ पे रहते हैं। एक नॉलेज के लिए याद रखो ये सारी चीज़ें, क्योंकि ट्रिपल सी के एग्जाम में ये पूछी जाती है। और इसका जूमिंग रेंज क्या रहता है, जूमिंग रेंज इसका रहता है मिनिमम 20 परसेंटेज, मिनिमम आएंगे तो यहाँ पे 20 परसेंटेज मिलेगा आपको, और मैक्सिमम यहाँ पे मिलेगा 400 परसेंटेज। ये जो कॉर्नर में जूमिंग रहता है ना, मैं जूम करता हूँ, इसे भी जूम करता हूँ, जूमिंग को मैं जूम कर रहा हूँ और आपको दिखा रहा हूँ भाई कितना होता है मैक्सिमम। देखिए फोर हंड्रेड परसेंटेज, तो यहाँ पे मैक्सिमम 400, मिनिमम यहाँ पे आप ले सकते हैं ट्वेंटी, और डिफ़ॉल्ट रहता है हंड्रेड परसेंटेज। और स्प्रेडशीट के अंदर वो फार्मूला सब यूज़ कर सकते हैं जो एक्सेल के अंदर जैसे होता है। जैसे कि आप यहाँ पे वी लुकअप लिखना चाहते हो तो वी लुकअप दिखाई दे रहा है, वी लुकअप फार्मूला भी यहाँ पे एज इट इज़ मिलेगा आपको। तो इस तरह से आपको ये फार्मूला मिलेगा। सम फार्मूला लिखना चाहते हैं, सम फार्मूला, जो भी फार्मूला सम इप्स लिखना चाहते हैं, सम इप, यहाँ पे वो फार्मूलाज आपको मिल जाएंगे और उसके आर्ग्यूमेंट्स भी इस तरह से प्लेस यहाँ पे दिखाई देगी, राइट। और आप चाहते कि यार एक्सेल के ऊपर भी मैं स्पेशली वीडियो बनाऊँ और स्प्रेडशीट के हर एक पॉइंट्स को एक्सप्लेन करूँ, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख देना। libre office कैल्सी का भी मैं वीडियो बनाऊंगा स्पेशली आपके लिए। कमेंट्स ज़्यादा होने चाहिए कि भाई हाँ हमें कैल्सी सीखना है। कैल्सी यानी कैलकुलेटर नहीं, libreoffice कैल्सी ये सॉफ्टवेयर यानी कि स्प्रेडशीट। तो इसके बारे में मैंने बताया किस तरह से है। यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है ये कॉलम्स, वैसे ही है columns A B C D rows यहाँ पे दिखाई देंगे। और कंट्रोल डाउन एरो प्रेस करेंगे तो ten lakh forty eight thousand five seventy six last rows वही मिलेगा जो एक्सेल में होता है। Control up arrow, control right arrow press करोगे तो A M J last column है यहाँ पे, ए एम जे याद रखिए। अगर आप यहाँ पे कॉलम का फॉर्मूला टाइप कर देते हैं तो आपको पता चलेगा टोटल कॉलम्स कितने होते हैं, एक हज़ार चौबीस टोटल कॉलम होते ही हैं।
एक हज़ार चौबीस। आप बोलोगे यार राउंड फिगर क्यों नहीं रखा इन्होंने, एक हज़ार चौबीस रखा क्यों? क्योंकि मेमोरी आपको पता रहेगा ना, एक हज़ार, एक मेमोरी का एक एक पर्टिकुलर राइमिंग रहता है, ये एट के रेशियो में आ जाता है, पता रहेगा आपको। तो एक हज़ार चौबीस, जैसे बाइट्स भी एक हज़ार चौबीस मतलब एक जी बी हो जाता है, एक सॉरी एक हज़ार चौबीस बाइट मतलब एक किलोबाइट होता है, फिर एक हज़ार चौबीस किलोबाइट मतलब एक मेगाबाइट होता है एम बी राइट। तो ये यहाँ पे चीज़ें आपको पता चल जाएगी, इस तरह से है। ये टोटल कॉलम्स और रोज कितने होते हैं ये आइडिया दे दिया मैंने। ये एक ओवरव्यू मैं बता रहा हूँ दोस्तों, और इसके बारे में डिटेल लेक्चर्स तो अगर आप चाहते तो मैं बना दूंगा। फिलहाल मैं फाइल में जा रहा हूँ और इससे भी कर रहा हूँ मैं क्लोज, क्योंकि एक और सॉफ्टवेयर के बारे में हम जानेंगे। यहाँ पे ड्राइंग वगैरह सारे सॉफ्टवेयर है। फिलहाल मैं ये तीन सॉफ्टवेयर इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि इनके बारे में ही ज़्यादातर ट्रिपल सी में सवाल पूछे जाते हैं। ओके, सो मैंने इम्प्रेस पे क्लिक किया। इम्प्रेस यानी पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन। यहाँ पे डिफ़ॉल्ट आपको टेम्पलेट बहुत सारे मिलते हैं, आप इसमें से डिज़ाइन सेलेक्ट कर सकते हो। पूछ रहा है कि आपको कौन सा डिज़ाइन चाहिए तो आप यहाँ से ले सकते हैं, नहीं चाहिए तो आप यहाँ पे क्लोज करो। भैया क्लोज करना है तो क्लोज करो। यहाँ पे आपको एक डिफ़ॉल्ट साइट स्लाइड मिल जाती है, ब्लैंक स्लाइड, और इसमें आप उसका लेआउट भी बदल सकते हैं। जैसे पावर पॉइंट में भी अलग अलग लेआउट्स आते हैं स्लाइड के, वैसे आप यहाँ पे बदल सकते हैं। चलिए पावर पॉइंट आपके सामने आ चुका है। तो पावर पॉइंट में यहाँ पे हम देखेंगे, पावर पॉइंट यानी कि ये Microsoft Office में इसे पावर पॉइंट बोलते हैं, यहाँ पे इम्प्रेस बोला जाता है। इसमें अनटाइटल वन ये डिफॉल्ट फाइल का नाम है। पावर पॉइंट में क्या रहता है, पावर पॉइंट भी साइड बाय साइड ओपन कर लेता हूँ। पावर पॉइंट, पावर पॉइंट में डिफॉल्ट फाइल का नाम रहता है प्रेजेंटेशन, आ चुका है, ये देखिए presentation default file name. Power point की फाइल जो सेव होती है वो पीपीटी एक्सटेंशन से होती है। यहाँ पे लिख देता हूँ dot PPT X extension power point की फाइल सेव होती है। इसका एक्सटेंशन रहता है डॉट ओडीपी, किसका, पावर पॉइंट का नहीं, यहाँ पे मैंने आ, क्या ओपन कर लिया, libre office चाहिए तो मुझे ये पावर पॉइंट, इसका एक्सटेंशन रहता है डॉट ओ डी पी, राइट। तो ये ओ डी पी एक्सटेंशन याद रखना है इसका, पावर पॉइंट का एक्सटेंशन मतलब इमेज का एक्सटेंशन, यहाँ पे libre office impress का एक्सटेंशन, सॉरी इमेज नहीं। और डिफ़ॉल्ट ओरिएंटेशन इसका लैंडस्केप ही रहता है, जो पावर पॉइंट में भी लैंडस्केप, ऐसा लैंडस्केप ही दिखाई देगा फाइल आपको। डिफ़ॉल्ट ओरिएंटेशन कौन सा रहता है ये आपको, अगर आपको सवाल आ गया तो आप लैंडस्केप, लैंडस्केप मतलब हॉरिजॉन्टल, जैसे वर्ड का पेज वर्टिकल रहता है, ये हॉरिजॉन्टल रहता है। जूमिंग रेंज इसकी मिनिमम रहती है फाइव परसेंटेज और मैक्सिमम रहती है थ्री थाउजेंड। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे आते हैं जूमिंग रेंज मिनिमम रहती है फाइव परसेंटेज, फाइव भी हो सकता है, सिक्स हो गया फाइव, और मैक्सिमम हो गई यहाँ पे थ्री थाउजेंड। ओहो, जैसे मैंने कहा था आपको दिखाई दे रहा है थ्री थाउजेंड मैक्सिमम और मिनिमम रहती है फाइव परसेंटेज। यहाँ पे आप फाइनल और डिफ़ॉल्ट रहती है यहाँ पे हंड्रेड, हंड्रेड ही रहती है सब में डिफ़ॉल्ट। ओके, सो यहाँ पे इतना पता चला आपको। अच्छा, इसमें सेव और सेव एज की शॉर्टकट की वही है, कंट्रोल एस और control shift S save as shortcut key as it is रहेगी। इसके अंदर एक और चीज़ बताना चाहूँगा मैं, जैसे कि कोई भी शेप है इसको आपको डुप्लीकेट करना है तो आप यहाँ पे जैसे पावर पॉइंट में कंट्रोल डी होता है, यहाँ पे कंट्रोल डी नहीं होता है, यहाँ पे शिफ्ट एफ थ्री आपको प्रेस करना होता है और आप डुप्लीकेट कर सकते हैं इस शेप का। देखिए शिफ्ट एफ थ्री याद रखिए, शिफ्ट एफ थ्री डुप्लीकेट होता है। यहाँ पे एक शॉर्टकट की आपको याद रखनी है और बहुत सारी ढेर सारी शॉर्टकट कीज होती है, बहुत सारी चीज़ें होती है। पावर पॉइंट के अंदर जैसे प्रेजेंटेशन बनाते हैं वैसे libre office में भी आप एनिमेशंस वगैरह, side slide shows and all यहाँ पे आप दे सकते हैं, लेकिन कैसे देना ये सीखना है तो उसके लिए सेपरेट tutorial होगा। मुझे कमेंट लिखना ना भूलिएगा। मेरा काम है कि आज के इस tutorial में मैं आपको इनका ओवरव्यू दूं, क्योंकि ये ट्रिपल सी के एग्जाम में आने वाले सवाल है जो मैंने अभी आपको बताया। रेगुलर पूछे जाने वाले सवाल तो मैंने आपको बताया, लेकिन अगर आप चाहते हैं कि इसका एक डीप tutorial हो तो भैया आप मुझे लिखो कमेंट। तो दोस्तों कैसा लगा आज का वीडियो? डेफिनेटली आपको पसंद आया होगा और लाइक शेयर और कमेंट आपने ऑलरेडी किया होगा। मेरे जितने भी चैनल है, इसके अलावा मेरे जितने भी चैनल है उनकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दी है, ज़रूर जाके चेक कर लेना। अगर आप इंटरेस्टेड हो कुछ सीखने के लिए, मेरी वेबसाइट्स की लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है। मैं मिलूंगा कुछ और इंटरेस्टिंग वीडियो के अंदर, तब तक के लिए अपना ख्याल रखो, सीखते रहो, सिखाते रहो। Bye bye.